बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस कर रहे हैं Differential Geometry, उसका लेक्चर मेरे पास 27 है। मेरे चैनल का नाम Asif Mahmood Ap Mathematics है। यहाँ पर FSc, BS, BSc, MSc mathematics को डिस्कस किया जाता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे शेयर करें। आज हम इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, Geodesic Curvature, the curvature vector at point P of the projection of a curve C onto the tangent plane at point P is called geodesic curvature. It will be denoted by KG. देखें ये हमारे पास पॉइंट P है, उस पर जो टेंजेंट हमारे पास है वो T है, जो नॉर्मल यूनिट वेक्टर वो हमारे पास क्या है, N है, और ये हमारे पास जो वेक्टर है ये U है। यहाँ देखें जो हमारे पास T U N क्या है, यूनिट वेक्टर, जिसको हम बोलते हैं ऑर्थोनॉर्मल, ऑर्थोनॉर्मल ट्राइड्स, ट्राइड। तो आप देखें जो हमारे पास T N और U जो हैं ये यूनिट वेक्टर्स हैं, तो इसका मतलब कि T डॉट T वन और T डॉट यहाँ लिख लें आप N dot N one, U dot U one, और इसी तरह T dot N is equal to zero और T dot U is equal to zero, N dot U is equal to zero, क्योंकि हमारे पास T U N यानी ये आई का अगर देखा जाए आई का काम कर रहा है ये, ये J का और ये K का। जब आप लेते हैं T क्रॉस U लेंगे N, U cross N लेंगे तो T और N क्रॉस T लेंगे तो U। अगर आप इनकी डायरेक्शन को चेंज करेंगे, जैसे U क्रॉस T लेंगे तो minus N, N cross U लेंगे तो माइनस T और T क्रॉस N लेंगे तो माइनस U। फिर आपने प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ा था कि जो x डॉट है वो T के इक्वल होता है, जो T डॉट होता है वो कर्वेचर K के इक्वल होता है। तो हमारे पास यहाँ जो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट हम लिखेंगे, let T for the moments denote the unit tangent vector at to C at point P. Let U be the vector in tangent plane at point P such that T U N is right-handed orthonormal triad. The projection of C onto the tangent plane at P is given by. हमारे पास जो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट है, इक्वेशन, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट वो है x star T x dot T into T minus plus x dot U into U. तो यहाँ से हम Geodesic Curvature की इक्वेशन प्रूव करेंगे, यानी Geodesic Curvature फाइंड करेंगे। तो देखें हमारे पास जो equation of tangent plane आई, हमने अभी जो फाइंड की इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन, वो हमारे पास थी x star x dot T into T plus x dot U into U. अगर देखें तो ये अगर डॉट का साइन है तो ये स्केलर है, ये साथ उसके क्या है वेक्टर, ये भी क्या है स्केलर, और ये साथ उसके क्या है वेक्टर। तो अब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiate with respect to S, d x star over d S. अगर देखें तो ये जो पूरा फैक्टर है ये हमारे पास इंडिपेंडेंट ऑफ एस है, इसमें एस मौजूद नहीं है, तो ये सिमिलरली एज it आ जाएगा x dot T into T plus x dot U into U. अब आपने पढ़ा हुआ है कि एक्स डॉट हमारे पास क्या होता है टी, यहाँ टी रिप्लेस करें, d x star over d S T dot T into T plus T dot U into U, sorry T. Again differentiate, again differentiate with respect to S, तो d two x star over d S square. तो देखें टी हमारे पास जो है ये फंक्शन किसका है एस का, जो भी डेरिवेटिव आप विद रिस्पेक्ट टू एस लेते हैं उसको हम नोट करते हैं डॉट से। तो ये आ जाएगा T dot dot T into T plus T का derivative dot U into U, क्योंकि टी डॉट किसके बराबर है के के, तो लिखें के dot T into T plus के डॉट यू into U. लिखें at point P K is equal to T, point P पे हमारे पास के क्या है टेंजेंट टी के इक्वल, तो लिखें d x star over d S square, तो ये आएगा T dot T into T plus यहाँ के की जगह पे T dot U into U. आपने पढ़ा था कि T dot T one, N dot N one, U dot U one, इसी तरह T dot U zero, N dot U क्या था ज़ीरो, तो टी डॉट यू क्या हो गया ज़ीरो, और टी डॉट टी क्या हो गया वन, ये वन टी रह गया और ये क्या हो गया ज़ीरो।
तो d two x star over d s square, तो इसकी मैग्नीट्यूड लें d two x star over d s square की मैग्नीट्यूड। तो टी हमारे पास क्या यूनिट वेक्टर, तो मैग्नीट्यूड क्या आ गई वन। तो हमारे पास जो इक्वेशन है वन वो क्या बन गई d two x over d S square star. तो देखें टी डॉट टी हमारे पास क्या होता है वन, और टी की मैग्नीट्यूड हमारे पास क्या आ गई वन, तो हमारे पास बन गया T dot U into U. देखें टी डॉट टी हमारे पास क्या आ गया वैल्यू वन, और <clears throat> सॉरी इस इक्वेशन में आप रिप्लेस करें, यहाँ पे आपने टी से मल्टीप्लाई यहाँ पे यहाँ आप यहाँ रिप्लेस कर सकते हैं। तो इसका मतलब है कि हमारे पास जो T dot U into U हमारे पास आ गया सेकंड डेरिवेटिव। अब हम यूज़ करेंगे Geodesic Curvature का फार्मूला। तो नेक्स्ट हमारे पास है Geodesic Curvature का जो फार्मूला है, we know that we know that Geodesic Curvature का फार्मूला, इसको के स्टार लिख लें या के जी, वो था d x star over d s dot d x star over d s into d two x star over d S square. दरमियान में साइन है माइनस का, तो d x star over d s dot product d two star over d S square over d x star over d s over d x star over d s magnitude की पावर फोर। तो देखें अभी हमने d x star over single जो डेरिवेटिव निकाला है हमने डी एक्स स्टार, वो आप नोट कर लें, जो हमारे पास सिंगल डेरिवेटिव था डी एक्स स्टार, वो देखें टी है, जो हमने डबल फाइंड किया है वो क्या है के यू. तो हमारे पास d x star over d s क्या आया टी, और d two x star over d s के अभी हमने निकाला के क्या था लास्ट पे हमारे पास के के dot U into U, अभी निकाला के dot U into U, अभी हमने फाइंड किया, ये वैल्यू उठा के यहाँ पुट कर दें। देखिए डी एक्स स्टार क्या है टी, टी डॉट टी, इसकी वैल्यू टी, इसकी वैल्यू टी, डबल डेरिवेटिव यहाँ पुट करें के dot U into U minus इसकी वैल्यू यहाँ पुट करें डी एक्स स्टार की टी और इसकी वैल्यू ये क्या आ गया dot के डॉट यू इंटू यू और इसकी value T over इसकी वैल्यू क्या आ गई, टी, टी मैग्नीट्यूड की पावर फोर, तो टी डॉट टी क्या है, वन, तो हमारे पास आएगा के डॉट you into U. अब आप देखें वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट लें, ये आ गया के dot U into T dot U into T. आपने पढ़ा है कि टी डॉट यू क्या है, ज़ीरो, ये सारा फैक्टर क्या हो गया, ज़ीरो, और ये टी मैग्नीट्यूड क्या होती है, वन, तो वन की पावर फोर आंसर क्या आ जाएगा, वन, ये क्या हो गया, वन, ये फैक्टर ज़ीरो हो गया, तो क्या आ गया, के डॉट यू इंटू यू। तो देखें हमारे पास जो Geodesic Curvature है, जिसको मैं के जी से डिनोट करता हूँ, तो Geodesic Curvature हमारे पास आ गया के डॉट यू इंटू यू। तो देखें यही हमने प्रूफ करना था। तो नेक्स्ट हमारे पास है थ्योरम है, स्टेटमेंट है उसकी, दी Geodesic Curvature के जी। हमारे पास Geodesic Curvature के जी है और आपने पढ़ा था कि जो आपके पास नॉर्मल कर्वेचर था उसको आपने किससे नोट किया था, एन से। तो अभी हाँ आपने Geodesic Curvature का भी प्रूफ किया कि वो बराबर होता है के डॉट यू इंटू यू के। जो आपने नॉर्मल कर्वेचर निकाला था आपको याद हो, के डॉट एन इंटू एन, ये हमारे पास नॉर्मल कर्वेचर है और ये Geodesic Curvature, और ये हमारे पास क्या है, नॉर्मल कर्वेचर। लिखा हो जी Geodesic Curvature K G of a curve C at point P is a vector projection of curvature vector K of C on the tangent plane at. हमारे पास जो कर्वेचर है वो है Geodesic Curvature plus normal curvature. तो Geodesic Curvature का फार्मूला ये था के डॉट यू इंटू यू, और नॉर्मल कर्वेचर का फार्मूला क्या है, एन के डॉट एन इंटू एन। हमारे पास के एन प्रिंसिपल नॉर्मल कर्वेचर है और के जी Geodesic Curvature है। देखिए मैंने लिखा हुआ है कि ये हमारे पास नॉर्मल कर्वेचर है और ये हमारे पास Geodesic Curvature है। आगे हमारे पास डेफिनेशन है Geodesic Curvature. The scalar function K G defined by K G into K U is called a geodesic curvature. तो देखिए हमारे पास Geodesic Curvature है यानी जो उसकी मैग्नीट्यूड है, देखो ना ये हमारे पास के डॉट यू है, ये यू, अगर मैग्नीट्यूड लेंगे तो यूनिट वेक्टर मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगी, वन। तो ये हमारे पास क्या है, स्केलर, तो क्या आ जाएगा के जी के डॉट यू। आपने पढ़ा था कि आपके पास टी यू एन, तो आपके पास जो होगा N cross N cross T, वो किसके इक्वल होगा, यू के। तो आप यू की वैल्यू पुट कर दें, के जी के डॉट एन की यू की वैल्यू एन क्रॉस टी। तो ये क्या है, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, यानी A cross B dot C क्या कहलाती है, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं इस ब्रैकेट में, ए बी सी। तो आप इनको अगर चेंज करना चाहो आप चेंज भी कर सकते हैं, यानी आपने पढ़ा हुआ है कि यू डॉट वी बराबर होता है वी डॉट यू के, तो चेंज कर दें तो ये आ जाएगा एन क्रॉस टी डॉट के। तो इसको मैं लिखूँ अगर स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट में तो के सॉरी टी T K N. और आपने पढ़ा हुआ है कि टी आपके पास था एक्स डॉट और के आपके पास है डबल डॉट, तो टी की वैल्यू आप क्या पुट कर सकते हैं, एक्स डॉट के की value x double dot into N, यानी Geodesic Curvature को हम x dot x double dot into N की फॉर्म में भी हम लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास है Geodesic Curvature K G in term of E F G. ये हमारे पास Geodesic Curvature का फार्मूला है जो है हमारे पास के जी गैमा, ये नोटेशन है वन वन टू, जिसको हम लिखते हैं D U over D S का स्क्वायर, आगे है प्लस टू इंटू, ये नोटेशन है इसको जो हमारे पास मैंने जो गैमा की फॉर्म लिखा है वन वन पावर वन, ये बराबर होता है G E U minus two F F U plus F E V over two E G minus F के। ये सभी को ज़ुबानी याद हों। आपने निकाला था कि ई आपके पास था X U dot X U और एफ आपके पास था X U dot X V और जी आपके पास था X V dot X V. फिर आगे आपके पास ये आगे वैल्यू आ गई ई एफ जी। जब आप इसका डेरिवेटिव लेंगे with respect to U, E U लिखेंगे, विद रिस्पेक्ट टू we लेंगे तो ई वी लिखेंगे। इसका डेरिवेटिव you लेंगे तो एफ यू, वी लेंगे तो एफ वी डिनोट करेंगे। जी का डेरिवेटिव लेंगे U with respect G, G U से डिनोट करेंगे। अगर लेंगे derivative with respect to V तो जी वी लिखेंगे। ये किसकी नोटेशन है, डेरिवेटिव की। आगे हमारे पास two F one two minus gamma one one से one D U over D S के D V over D S, आगे गैमा टू टू से two minus two gamma one two से one D U over D S D V over D square. ये फार्मूला आप ज़ुबानी याद रखेंगे इसको। और जो आपके पास गैमा वन वन की वैल्यू ये है, गैमा वन टू की वैल्यू ये है। इसी तरह आप इसकी निकालेंगे टू टू की, टू टू वन की निकालेंगे। ये सारी वैल्यू निकालने के बाद आप यहाँ पुट करेंगे। तो जब आप Geodesic Curvature फाइंड करेंगे तो Geodesic Curvature का हम ये वाला फार्मूला याद रखेंगे। इसका हम नेक्स्ट लेक्चर्स में इसका प्रूफ भी करेंगे, तो आप फार्मूले को याद रखें। उसके बाद हमारे पास टू टू वन की वैल्यू है, वन वन टू की वैल्यू है, वन टू टू की वैल्यू है और टू, ये सारी वैल्यू आपको ज़ुबानी याद हों। ये वैल्यू निकाल के हम जो Geodesic Curvature का ये वाला बड़ा फार्मूला था के जी, जिसमें लिखा था कि हम वन वन टू और D U over D S cube plus two into gamma one two से टू माइनस वन वन से one D U over D S square D V over D S plus Gamma two two से two minus two one two से वन और d u over d s into d v over d S square minus gamma two two से one d v over d s cube plus d u over d s dot d two v over d S square minus d u over d S square dot d v over d S. तो इस सबको आप मल्टीप्लाई करेंगे square root E g minus F square के। ये हमारे पास है Geodesic Curvature का फार्मूला। इनकी वैल्यू निकालने के फार्मूले ये लिखे हुए हैं। ये वैल्यू निकाल के हम इस फार्मूले में पुट कर दिया करेंगे तो हमारे पास Geodesic Curvature आ जाया करेगा। ये हमारे पास वेरी very important lecture था। इसमें कोई इशू हो तो आप हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं।